नमस्कार, जय हिंद, सुप्रभात। तो प्यारे बच्चों, आज हम आप लोगों के लिए 30 बड़े ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आ गए हैं। तो देखिए, नए पैटर्न पर आधारित रहने वाले हैं, तो ध्यानपूर्वक इन क्वेश्चनों को देखना है और लास्ट में ये जरूर बताना है कि कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही किए। तो देखिए, ये सारे क्वेश्चन आप लोगों के लिए जितने भी इंपॉर्टेंट राजस्थान जीके आती है वहां पर इनके लिए फायदेमंद एक क्लास है बिल्कुल। तो चलते हैं अपने प्रथम क्वेश्चन की तरफ। विख्यात स्मारक अढ़ाई दिन का झोंपड़ी का निर्माण किसके जरिए करवाया गया था? देखिए, कुतुबुद्दीन ऐबक के जरिए इसका निर्माण कराया गया था। Option number A right answer आपका होगा। और याद कर लेना ये है कहाँ पर है, ये आपका अजमेर के अंदर है। अजमेर के अंदर कहाँ पर पड़ता है भाई? अजमेर के अंदर है, जिसे राजस्थान का हम हृदय भी कहते हैं। याद कर लेना, ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का बिल्कुल सही होगा। राजस्थान के कितने जिलों की सीमा मध्य प्रदेश से लगती है? बताओ भाई, कितने जिलों की सीमा मध्य प्रदेश से लगती है? 10 जिलों की सीमा मध्य प्रदेश से लगती है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा। 10 जिलों की सीमा किससे लगती है? मध्य प्रदेश से लगती है। राजस्थान का प्रथम मत्स्य अभ्यारण्य कौन सा है? बताओ भाई, जल्दी जल्दी बताओ, प्रथम मत्स्य अभ्यारण्य कौन सा होगा आपका? ठीक है, प्रथम मत्स्य अभ्यारण्य होगा आपका उदयपुर। देखिए, उदयपुर आपका प्रथम मत्स्य अभ्यारण्य है, ऑप्शन नंबर बी, जिसे हम झीलों की नगरी के नाम से भी जानते हैं, अगर आप लोगों ने पढ़ा हो तो। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का बिल्कुल सही होगा। यहाँ पर आपकी एक पुष्कर झील भी है, पुष्कर, ठीक है, पुष्कर झील भी है, ठीक है, ये भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, जो आपका अगला क्वेश्चन क्या होगा, राजस्थान में स्थित दूसरी बड़े दूसरी बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है जिसमें बड़ा टापू बाबा का भांगड़ा तथा छोटा टापू प्यारी के नाम से जाना जाता है? तो देखो, इसका नाम होगा जयसमंद झील है जो, ठीक है, यहाँ पर बड़ा टापू बाबा का भांगड़ा और छोटा टापू प्यारी के नाम से जाना जाता है। टाइगर पार्क राजस्थान, जिसके कचीदा धाकड़ वन क्षेत्र, कुंडाल वन क्षेत्र, खंडाल रंडाल वन क्षेत्र, किस अभ्यारण्य वन क्षेत्र है भाई? ठीक है, इसका नाम क्या होगा? रणथंभौर सरिस्का। देखिए, रणथंभौर कहाँ पर पड़ता है? रणथंभौर आपका पड़ता है सवाई माधोपुर के अंदर, ठीक है, ये भी आप लोगों को ध्यान रख लेना है। और देखिए, सरिस्का कहाँ पर पड़ता है? सरिस्का आपका अलवर के अंदर पड़ता है, ये भी आप लोगों को ध्यान में रखना। अलवर के अंदर एक बहुत फेमस किला जिसका हम बाला किला के नाम से जानते हैं उसे जो, ठीक है, ये भी आप लोगों को ध्यान में रखना भाई। महाराणा अमर सिंह प्रथम ने शहजादा खुर्रम से संधि की थी। देखिए क्वेश्चन देखो पहले, अमर सिंह कौन थे? महाराणा प्रताप। देखिए प्रताप, महाराणा प्रताप के कौन थे? पुत्र थे, ठीक है। इन्होंने जो संधि की थी शहजादा खुर्रम से, जो अकबर के पुत्र थे, ठीक है, वो फरवरी सन 1615 के अंदर की गई थी। ऑप्शन नंबर ए आप लोगों को लगा लेना, सन 1615 के अंदर की गई थी, फरवरी के अंदर, ठीक है।
राज्य में सतही जल से सर्वाधिक सिंचाई सिंचाई क्षमता अर्जित की जाती है सतही जल से। बहुत अच्छी क्वेश्चन है। सतही जल से ये हो जाती है आपकी पांचवी पंचवर्षीय योजना से, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी लगा लेना, कौन सी? पांचवी पंचवर्षीय योजना से, एकदम राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी है जो, ठीक है। अगर अभी आप लोगों ने लाइक नहीं किया तो प्लीज आप लाइक भी कर दीजिएगा। बंजर क्षारीय एवं रेतीली भूमि पर उगने वाले पेड़, और ये डेली आप लोगों के लिए क्लास लगाई जाती है। बंजर क्षारीय एवं रेतीली भूमि पर उगने वाले पेड़, उनका नाम होगा सू, बबूल, बिलायती खेजरा, कंजर और सरू है जो, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी एकदम राइट आंसर कर लेना है, क्योंकि बहुत गजब गजब क्वेश्चन है। ट्रैच कमीशन संबंधित किससे है भाई, बताओ जल्दी जल्दी। ट्रैच कमीशन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ट्रैच कमीशन बेंगू किसान आंदोलन से होगा, किससे? ऑप्शन नंबर डी बेंगू किसान आंदोलन से होगा, बेंगू किसान आंदोलन से जो, ठीक है। बीकानेर रियासत के किस शासक ने अकबर के नागौर दरबार में उपस्थित होकर उसकी अधीनता स्वीकार की थी? अधीनता स्वीकार की थी, उसका नाम क्या था? राव कल्याणमल था। क्या नाम था भाई उनका? Rao Kalyanmal. Option number D, क्या नाम था? राव कल्याणमल था, जिन्होंने अधीनता स्वीकार की थी, ठीक है। राजस्थान सीमा पर भारत पाक की अंतर्राष्ट्रीय सीमा का नाम, देखिए भारत और पाकिस्तान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा ना, उसका नाम क्या होगा? उसका नाम रेड क्लिफ होगा, ठीक है। Option number D Red Cliff is the right answer होगा, रेड क्लिफ है जो, ठीक है, ना कि रेड लिफ्ट मत कर देना, रेड क्लिफ करना, ऑप्शन नंबर डी है जो। वर्धमान विद्यालय की स्थापना अर्जुन लाल सेठी ने नए क्रांतिकारियों को प्रशिक्षण देने हेतु कहां पर की थी? देखिए नए क्रांतिकारियों को प्रशिक्षण देने हेतु कहां पर की थी? जयपुर के अंदर की थी, याद कर लेना, ऑप्शन नंबर बी जयपुर के अंदर की गई थी, ठीक है। 23 दिसंबर 1912 को लॉर्ड हार्डिंग पर वर्धमान विद्यालय जयपुर के छात्र ने बम फेंका, तो उसका नाम क्या था? देखिए उसका नाम था जोरावर। देखिए जिसकी बाजुओं में होता है जोर, वो ही फेंकता है बम चारों तरफ है जो है ना, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी एकदम राइट आंसर होगा आपका, जोरावर सिंह आप लोगों को राइट लगा लेना है, ठीक है। वह जिला जिसकी सीमा चित्तौड़गढ़ जिले से नहीं लगती है, बताओ भाई, चित्तौड़गढ़ जिले से नहीं लगती है, उसका नाम क्या होगा? झालावाड़। ऑप्शन नंबर डी आप लोगों को लगा लेना, क्या होगा भाई उसका नाम? झालावाड़, एकदम राइट आंसर होगा झालावाड़ है जो, ठीक है ना। कौन सा नाम चंबल नदी का उपनाम नहीं है? देखो चंबल को बीहड़, देखिए बीहड़ भूमि जो कहते हैं ना कि डाकुओं के लिए, डाकू पैदा चंबल के आ, उनके अंदर होते हैं, ठीक है। कौन सा नाम चंबल नदी का उपनाम नहीं है? याद कर लेना है, इसका विशिष्ट उपनाम नहीं है। बाकी देखिए चर्मवती, कामधेनु, नित्यबाई नदी, ये सब चंबल के उपनाम है भाई, ठीक है। किस जिले में वह झील अवस्थित है जिसका निर्माण बाढ़ राहत परियोजना के तहत अंग्रेज इंजीनियर फाई के निर्देश में हुआ था भाई? नाम बताओ भाई, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसका नाम होगा अजमेर। अजमेर आप लोगों का बिल्कुल सही होगा, अजमेर एकदम राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
राज्य का दक्षिणी पूर्वी पठारी भौतिक क्षेत्र भारत के किस नैतिक विभाग के अंतर्गत आता है? भारत के किस नैतिक विभाग के अंतर्गत आता है भाई? ठीक है, आंसर देख लो भाई जल्दी जल्दी, इसका जो इसका राइट आंसर होगा, देखिए प्रायद्वीपीय पठारी भाग। कौन सा प्रायद्वीपीय पठारी भाग आप लोगों का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा भाई, ठीक है ना। देखिए ज्योति आर एस सिक्स आदि किसकी किस्म है? बताओ बताओ भाई जल्दी जल्दी बताओ। गेहूं, मूंगफली, उड़द और जौ। एकदम राइट आंसर होगा आपका जौ, बिल्कुल सही होगा। ऑप्शन नंबर डी आप लोगों को लगा लेना, जौ आप लोगों का सही हो जाएगा, ठीक है। तो सभी बच्चों से निवेदन है, देखिए अगर आप लोगों ने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, क्योंकि टेलीग्राम पर आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, ठीक है। वहां पर आप लोगों के लिए तैयारी मजबूत कराई जाती है, टेस्ट भी लिया जाता है, ठीक है। तो जल्दी ज्वाइन कर लेना Telegram चैनल को। सीसा एवं जस्ता गलाई संयंत्र कहाँ पर स्थापित किया गया है? देखिए ये किया गया आपका देवारी उदयपुर के अंदर, option number C Dewari Udaipur के अंदर किया गया है। देखिए फतेह सागर के किनारे पहाड़ी मोती मगरी को महाराणा प्रताप स्मारक के रूप में विकसित किया गया है। यह स्मारक कहाँ पर है? जयपुर में, उदयपुर, जयपुर में, उदयपुर में, जयसमंद में या चित्तौड़ में? राइट आंसर कर लेना उदयपुर आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होगा, उदयपुर के अंदर है जो, ठीक है, एकदम राइट आंसर होगा आप लोगों का उदयपुर के अंदर, ठीक है ना। चलिए अगला देखो, रानी खेत रोग किस पशु में होता है? रानी खेत रोग किस पशु के अंदर होता है? जल्दी बताओ भाई। ये होता है मुर्गियों के अंदर, आपको पता है मुर्गियों के अंदर रानीखेत रोग होता है। ऑप्शन नंबर डी, मुर्गियों के अंदर कौन सा रोग होता है? रानीखेत रोग आपका मुर्गियों के अंदर ही होता है, ठीक है ना। चलिए देखिए नागभट्ट द्वितीय ने मुसलमानों को पराजित किया, जिसकी जानकारी कहां पर मिलती है? नागभट्ट द्वितीय ने किसको पराजित किया था? मुसलमानों को। जानकारी देखिए ये मिलती है ग्वालियर अभिलेख के अंदर, ऑप्शन नंबर ए ग्वालियर अभिलेख के अंदर मिलती है। डॉक्टर कोपेन तथा ट्रेवार्थी ने राजस्थान के दक्षिणी पूर्वी भाग को किस जलवायु प्रदेश के अंतर्गत रखा था? किस जलवायु प्रदेश के अंतर्गत रखा था? ए डब्ल्यू जलवायु प्रदेश के अंतर्गत रखा था। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होगा। राजस्थान में सर्वाधिक जैव विविधता वाला अभ्यारण्य कौन सा होगा? जैव विविधता वाला अभ्यारण्य, ठीक है, ये होगा आपका सीता माता अभ्यारण्य। ऑप्शन नंबर बी कौन सा होगा जैव विविधता के लिए? सीता माता अभ्यारण्य होगा, सीता माता अभ्यारण्य। निम्नलिखित में से कौन सा गलत है बताओ भाई, इनके बारे में आप लोगों को बताना है गलत कौन सा होगा इनके बारे में, ठीक है। इसका नाम होगा कोई भी नहीं, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा आप लोगों का, कोई भी नहीं। देखिए ऊसर भूमि किसे कहा गया है, जल्दी बताओ भाई, ऊसर भूमि किसको कहा गया है? 26 का ये होगा आपका खारी लवणीय भूमि को ऊसर भूमि कहा गया है, ठीक है, खारी लवणीय भूमि को ऊसर भूमि कहा गया है। राज्य में सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? सबसे बड़ी खारे पानी की झील सांवर झील। देखिए सांवर झील है ना, ये कहाँ पर है आपकी? जयपुर के अंदर, जो सबसे बड़ी क्या है? खारे पानी की झील है। लूनकरणसर, बीकानेर पचपदरा, बाड़मेर, ठीक है। डीडवाना कहाँ पर पड़ती है ये आप हमें कमेंट करके बताओ।
भारत का प्रथम सौर ऊर्जा प्रचालित फ्रिज कहाँ पर स्थित है? सौर ऊर्जा प्रचालित फ्रिज बताना ये कहाँ पर स्थित है? ये आपका कोलायत बीकानेर के अंदर है, ठीक है। बीकानेर के अंदर आपकी करणी माता भी है, ये भी आप लोगों को ध्यान में रखना, जो चूहों वाली देवी के रूप में जानी जाती है, ठीक है। राजस्थान के संलग्न जिले कौन कौन से हैं, जल्दी बताओ भाई, संलग्न जिले बताने हैं आपको। देखिए एक तो सिरोही, पाली और नागौर, एकदम सी राइट आंसर होगा। संलग्न जिले सिरोही, पाली और नागौर राइट आंसर होगा। ये आप लोगों का लास्ट एंड फाइनल क्वेश्चन है, जिसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में बताना। राज्य के किस भाग में साल, सागवान, बांस, पलास, खैर, धोंक आदि के वृक्ष प्रमुखता से पाए जाते हैं? इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, ठीक है, बता रहा हूं मैं। और हाँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है, और हाँ Telegram पर भी जुड़ जाना, और डेली इंपॉर्टेंट क्लास होती है तो प्लीज यहाँ करो। और शाम को आठ बजे, शाम को आठ पी एम पर आप लोगों के लिए टेस्ट होता है, तो प्लीज़ आप उसमें भी ज़रूर जुड़ा करें, ठीक है। तो thank you, धन्यवाद, प्यार लाड दुलार आप लोगों के लिए शुक्रिया।